आज सुबह पाँच बज के पच्चीस मिनट पे हमारे दरवाज़ा पे खटखट हुई, नॉक किया गया। हम लोग उठ कर आए फट से, कितनी सुबह सुबह कौन आया है। जैसे दरवाज़ा खोलते हैं, बाहर से पूरी पुलिस की टीम है, सात गाड़ियाँ बाहर खड़ी थी पुलिस की। Saraikela खरसावां की पुलिस थी। पाँच पच्चीस में वो हमारे घर में एंटर करते हैं और दो बजे वो रुपेश को लेकर जा रहे हैं, चले गए गिरफ्तार करके। पहले जब वो आए तो उन्होंने दिखाया हमारा हमारे घर के सर्च वारंट लेकर आए थे, उन्होंने दिखाया, रुपेश को दिखाया, मैंने बोला तो मुझे नहीं दिखाया उन्होंने। घर में एक एक चीज़ की चीज़ को ढूंढा गया, ऐसा कुछ भी उन्हें नहीं मिला जो जिसे वो आपत्तिजनक कहते हैं। लेकिन लैपटॉप उन्होंने उठा लिया है और यहाँ तक कि किचन में भी उन्होंने सब कुछ ढूंढा कि कहाँ क्या है नहीं है, ये सब सब कुछ कुछ भी नहीं मिला। एक हमारा एक ट्रंक है, बक्सा जो है, उस पर एक चादर बिछा हुआ था। चादर मतलब कि एक फटा हुआ चादर था, उस पर एक उसको मैंने कवर करने के लिए डाल दिया था। तो वो पता नहीं उस पर उनका ध्यान क्यों चला गया और वो बोले ये चादर तो मुझे बहुत अच्छा लगा है, मुझे बहुत पसंद आ गया, मैं ये चादर उठाऊंगा। मैंने कहा सर क्यों, मतलब मुझे कुछ खास पता नहीं चल रहा है कि इसमें आपको इतना इंटरेस्ट क्यों है। लेकिन उन्होंने बताया नहीं, बस उसको अच्छे से फोल्ड किया और उसे लेकर फिर अपने पास रख लिया। उन्होंने बहुत सारी चीज़ें जब्त की, वो जब्त सूची में है सारी चीज़ें जो उन्होंने हमें दिखाया है, उसको लेके उन्होंने अपने पास रखा। उस समय कुछ समय तक उन्होंने हमें अपने पास बैठने भी दिया, लेकिन फिर अचानक से बाहर से फ़ोन आया, वो लोग दौड़ के गए, कुछ लोग, पता नहीं किनका कॉल था। उसके बाद वो लोग फिर अचानक से दौड़ के आए और हम लोग बाहर भी निकल गए थे, बस दरवाज़ा अंदर से बंद कर लिया। तो कुछ देर ऐसा भी रहा, करीब पंद्रह से बीस मिनट, ज़्यादा ही रहा होगा इससे, जब हम लोग बाहर में ही खड़े थे और वो लोग दरवाज़ा बंद करके अंदर थे, जहाँ पे जब्ती सूची बन रही थी और उसका सामान भी था वहाँ। ये सारे चीज़ों के पीछे, ये सारे चीज़ के पीछे रुपेश का की जो लेखनी है, पीपल प्रो जो राइटिंग है, अभी आप देखिएगा दो दिन पहले रुपेश के ट्विटर अकाउंट को आप खोल के देखिएगा, गिरिडीह में वो चार पाँच दिन पहले गए हुए थे, वहाँ पे पॉल्यूशन पे वो देख रहे थे कि यहाँ जो फैक्ट्रियाँ लगी है जो कहती है हम विकास कर रहे हैं, तो उनका था विकास है या विनाश है, इस चीज़ पे उन्होंने स्टोरी की है। उसमें एक बच्ची का जो बहुत ही बुरे तरीके से ट्यूमर फैल गया है, चेहरे पे बच्ची खड़ी नहीं हो पा रही है, वो आँख नहीं खोल पा रही है, उसको लेके ये मामला अभी रेस कर रहे थे। और इस पर मेडिका के एक डॉक्टर, आ, फिर आपके रिम्स के एक डॉक्टर ने बहुत सपोर्ट करा था, वो उनसे बात भी हो रही थी रात को, देर रात रुपेश की बात भी हुई है इनसे बच्चे के इलाज को लेकर। और साथ में सोनू सूद की टीम भी बहुत एक्टिव हो रही थी और रुपेश से लगातार बनी हुई थी इस बच्ची के इलाज को लेकर। तो क्या सरकार डर गई है कि ये काम सरकार को करना चाहिए और ये एक पत्रकार कर रहा है? कहीं ये पत्रकार जो पीपल, जो लोगों के हक में बोल रहा है, कहीं वही हीरो ना बन जाए। और जब ऐसे पत्रकार या जो भी सोशल एक्टिविस्ट है, अगर ये हीरो बन जाते तो सरकार कहीं विलेन ना बन जाए। ये काम सरकार को करना चाहिए और ये एक पत्रकार कर रहा है, कहीं ये पत्रकार जो पीपल, जो लोगों के हक में बोल रहा है, कहीं वही हीरो ना बन जाए। और जब ऐसे पत्रकार या जो भी सोशल एक्टिविस्ट है, अगर ये हीरो बन जाते तो सरकार कहीं विलेन ना बन जाए। क्या इससे सरकार डर रही है या फिर सरकार इससे भी डर रही है कि उन्होंने pegasus में एक पिटिशनर के तौर पे pegasus मामला को आ, सुप्रीम कोर्ट में आ, मतलब उठाया है, क्योंकि अभी आप देखिए पिछले कुछ दिनों का आप देखिए तिस्ता सीतलवाड़ हो या हिमांशु कुमार हो, हिमांशु कुमार जिनको तो सब लोग जानते हैं वो गांधीयन थॉट के हैं, तो उन पे भी बोला गया पाँच लाख रुपए दीजिए या जेल जाइए। तीस्ता सीतलवाड़ को तो जेल भेज दिया गया। या फिर सेंट्रल सर गवर्नमेंट को इस चीज़ का लग गया कि अरे मेरे से पंगा ले लेगा, मेरे खिलाफ आप कैसे कर दोगे। हालांकि हमारे पिटीशन पिटीशन में डायरेक्ट उनका नाम नहीं है, ये है कि जिन्होंने करवाया है pegasus में, pegasus spyware जिसने हमारे मोबाइल में डाला है, उनके खिलाफ कार्रवाई हो। उसमें जो गठित है टेक्निकल की टीम जो थी उन्होंने हमारा बयान भी दर्ज कराया था वीडियो के साथ। तो क्या राज्य सरकार और केंद्र सरकार डर गई है? क्या वो एक आम आदमी, हम आम आदमी ही कह सकते हैं जो पत्रकार है या जो सोशल एक्टिविस्ट है, तो क्या ऐसे आम आदमी जो आम आदमी के हक के लिए लड़ाई लड़ रहा है उनसे इतनी डर गई है? उनके हीरो ना बन जाने से इतना डर रही है? अरे इन्हें हीरो नहीं बनना है, लेकिन आप लोगों के लिए काम करिए। मैं सब सारे जो भी न्याय पसंद जो लोग हैं उनसे अपील करती हूँ कि कृपया आप अपने नंबर आने तक का इंतज़ार न करिए। रुपेश जो हमेशा से जो भी हाशिए पे पड़े लोग हैं उनके साथ आवाज़ उठाते रहे, उनके लिए आवाज़ उठाते रहे, जो जेल में बंद हैं उनके लिए आवाज़ उठाते रहे, तो आप भी इनके लिए आवाज़ उठाइए। जब इनको पकड़ के ले जाया जा रहा था उस समय भी ये नारे लगाते हुए गए, बेखौफ गए। तो ऐसे बेखौफ पत्रकार के लिए, ऐसे इंसान के लिए हमें ज़रूर बेखौफी से इन पे हो रहे दमन का विरोध करना चाहिए।
जनज्वार जनता की।